और अब खबर उत्तर प्रदेश से, जहाँ पर जहरीली शराब पीने से कानपुर और कानपुर देहात में 11 लोगों की मौत हो गई। कानपुर में देसी शराब की दुकान मालिक के खिलाफ केस दर्ज कर लिया गया है और दुकान को सील भी कर दिया गया है। इस मामले में कुछ आबकारी विभाग के कर्मचारियों की लापरवाही भी सामने आ रही है। ऐसे में मामले की जांच कर उन कर्मचारियों पर भी कार्रवाई की तैयारी हो रही है। वहीं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सभी की मौत पर दुख व्यक्त किया है। साथ ही उन्होंने मृतकों के परिजनों को दो दो लाख रुपए की आर्थिक सहायता देने का ऐलान भी किया है। आपको बता दें कि सचेंडी में हेतपुर गाँव में कुछ लोगों को शराब पीते ही उल्टियाँ होने लगी। हालत बिगड़ती देखकर परिजनों ने उन्हें हॉस्पिटल में भर्ती करवाया, जहाँ पर 11 लोगों की मरने की खबर सामने आई। जिला प्रशासन के अधिकारी शराब के नमूने लेकर जांच पड़ताल कर रहे हैं। फिलहाल पुलिस ने दुकानदार के खिलाफ मामला भी दर्ज कर लिया है और घटना के बाद से दुकानदार फरार चल रहा है। तो ये कोई पहला मामला नहीं उत्तर प्रदेश में, इसके पहले भी जहरीली शराब का शिकार लोग होते रहे हैं, लोगों की जान जाती रही और यहाँ तक कि शराब के काले कारोबार पर, गोरख धंधे पर लगाम लगाने के लिए सख्त कानून भी लाया गया, लेकिन उसकी सख्ती नजर नहीं आती है। और एक बार फिर से 11 लोगों की जान गई है जहरीली शराब की वजह से।